हेलो दोस्तों, नमस्कार। आपके सामने जो प्रोडक्ट आप देख रहे हैं, ये प्रोडक्ट जो कि खासकर Garam masala है, जो कि shiv om Garam masala powder है। इसके बारे में हम जानेंगे कि इसके क्या गुण हैं, इसे हमें कैसा यूज करना चाहिए और किस किस चीज़ों में इसका यूज हम कर सकते हैं और इसका हमें यूज करने से क्या बेनिफिट मिलेगा। दोस्तों, इससे पहले कि अगर आप हमारे इस यूट्यूब चैनल में नए हैं और अभी तक आपने हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो प्लीज़ दोस्तों नीचे दिए गए लाल बटन को दबाकर हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दें। उसके बाद बेल आइकन को भी ऑल करके, ऑल सेलेक्ट करके दबा दें, जिससे कि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय के अनुसार मिलता रहे। दोस्तों, अगर आपके घर में किसी तरह का मीट बनता हो या फिर मछली बनता हो या फिर पनीर बनता हो तो ख़ासकर एक अच्छी सब्जी या फिर अच्छी डिश के लिए आप चाहते हैं कि एक बढ़िया Garam masala हो तो आप इस shiv om Garam masala का पाउडर का यूज कर सकते हैं, क्योंकि हर घर घर में मसाले का यूज होता ही है। अगर आप चाहते हैं कि सस्ते में और कम रेट में एक अच्छा बढ़िया Garam masala जो कि मिल जाए तो क्यों ना एक, एक बढ़िया मसाला हो जो कि कम रेट में हो, जो कि आप देख सकते हैं दोस्तों ये मात्र 5 रुपए में है, जो कि हर कोई इसे आसानी से परचेज भी कर सकता है, जो कि शिव का Garam masala है, shiv om Garam masala powder, जिसका पाउडर बना के दिया गया है। ये आपको हर एक परचून की दुकान में आसानी से मिल जाएगा, जो कि बेहतरीन प्रोडक्ट है और घर घर में, हर घर में इसका यूज होता ही है। क्योंकि दोस्तों अगर सब्जी में एक अच्छा सा टेस्ट चाहिए और बढ़िया सा स्वादिष्ट सब्जी चाहिए तो एक बढ़िया मसाला भी होना अति आवश्यक है। तो क्यों ना अगर सस्ते में हमें बढ़िया और असरदार Garam masala मिल जाए तो क्यों ना हम उसका यूज करें। तो इसके लिए आप shiv om का Garam masala powder का यूज कर सकते हैं, जो कि ओनली मात्र 5 रुपए में है। कोई भी इसका परचेज करके यूज कर सकता है। दोस्तों बेहिचक आपको ये किसी भी परचून के दुकान में आसानी से मिल जाएगा। दोस्तों ये एक असरदार और बढ़िया shiv om का Garam masala है, जो कि हर एक सब्जी में इसका उपयोग किया जा सकता है। अगर आप चाहते हैं कि सब्जी में टेस्ट बना रहे, अच्छा बना रहे, तो इस Garam masala का ज़रूर यूज करके देखिए। दोस्तों वीडियो को पूरा पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद और इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। आपका दिन शुभ हो।